विवाद स्यायन और अपसमाचार विस्तार से प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आजादी के अमरित महुद सपर देश के शहीदों को सम्मान देने के लिए एक बड़ा फैसला किया है कल रविवार को मन की बात में इस फैसले की घुशना करते हुए कहा कि चंडिगर मोहाली हवाई अड़ा का नाम शहीद भगत सिंग के नाम पर होगा एक रिपोर्ट अजादी के अमरित महुद सपर देश के अमर शहीदों को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने किया याद मन की बात कार्यक्रम में शहीद आज़म सरदार भगत सिंग को शिद धानजनी के लिए एक बड़े फैसले की घुशना की और वो जो बड़ा फैसला है वो ये है कि अब चैन्डीगर मोहाली हवाई अड़े का नाम शहीद भगत सिंग के नाम पर सरदार भगत सिंग इंटरनाशनल एरपोर्ट होगा और भगत सिंग के परिवार ने इस फैसले की तारीफ की कहा 2007 से इसकी चर्चा तो चल वही थी लेकिन पीएम मोदी ने सपना कर दिया पूरा शहीद भगत सिंग नगर जिले में भगत सिंग के गाउं खटकड कला के लोगों ने बताया इसे सराहनी ये फैसला और पीएम मोदी की गोश्णा का पंजाब के लोगों और पूरे देश के लोगों ने दिल खोल कर स्वागत किया 28 सितंबर को शहीद आजम संदार भगत सिंग की जयनती है और अगर आप लगातार देखें तो केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार लगातार करती रही है शहीदों को संबान देने का काम मेरे प्यारे देश स्वासियों आज से तीन दिन बाद यानि 28 सितंबर को अमरित महोत्सव का एक विशेश दिन आ रहा है इस दिन हम भारत मा के वीर सपूर बगत सिंग जी की जयनती मनाएंगे बगत सिंग जी की जयनती के ठीक पहले उन्हें स्रद्धानली स्वरूप एक महत्वपुन नेने किया है यह तै किया है कि चंडिगर्ट एरपोर्ट का नाम अब शहीद बगत सिंग जी के नाम पर रखा जाएगा इसकी लंबे समय से प्रतिक्षा की जा रही थी मैं चंडिगर्ट, पंजाब, हर्याना और देश के सभी लोगों को इस नेने की बहुत बद बदाई देता हूँ